हेलो, नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं VijayJakhal BansalMath lecturer Jakhal block district Fatehabad से, हरियाणा एजुकेशन डिपार्टमेंट। आज हम अपनी मैथ की क्लास के अंदर कुछ सीखेंगे। हाँ जी प्यारे बच्चों, आज जो हम कर रहे हैं हमारे पास हमारी Class 9th का, ठीक है, हमारी नेक्स्ट जो चैप्टर 13 चल रहा है उसकी नेक्स्ट एक्सरसाइज 13.2 के बारे में पढ़ेंगे। 13 पॉइंट जो टू एक्सरसाइज है वो आपको जो दी गई है वो बेलन मीन्स cylinder के ऊपर दी गई है, ठीक है। और जैसे मैंने आपको पहले ही क्लियर किया हुआ है कि जो पहली चार एक्सरसाइज हैं वो आपकी क्षेत्रफल के ऊपर ही दी गई हैं, एरिया के ऊपर, ठीक है। तो उसी के अंदर हम जो यहाँ पर बात करेंगे इस एक्सरसाइज के अंदर हम cylinder या बेलन के क्षेत्रफल के बारे में ही बात करेंगे। जैसे मैंने आपको बताया था कि पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल का जो बेसिक फार्मूला हमने पिछली एक्सरसाइज में भी डिस्कस किया था 13.1 के पहले पार्ट के अंदर, वहां हमने उस फार्मूले को ड्राइव करके एक बेसिक कंसेप्ट भी निकाला था कि ऐसी आकृतियां जिनका आधार और छत, ठीक है, फर्श और छत एक तरह की एक जैसी हो, उनके लिए हमारे पास पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला क्या रहता है, आधार का परिमाप हमारे पास, ठीक है, और गुना में ऊंचाई। अब क्योंकि जो घनाभ और घन थे, ठीक है, वो हमारे पास एक समतल आकृति है और जो बेलन है, ठीक है, जैसे आप मार्कर देख रहे हैं, इस मार्कर की तरह एक आकृति पाइप, ठीक है, जो आपके घरों में होती है, उस तरह की कोई भी आकृति, वो आकृतियां हमारी बेलन या cylinder कहलाती हैं। बेलन वो नहीं है जिससे आपकी माताजी खाना बनाती हैं, उसके अगर हम दोनों हाथ जिन बेलन से, उस बेलन को जिन भागों को हम हाथों से पकड़ते हैं उनको छोड़ दें, अगर काट दिया जाए तो एक जैसा जो भाग बचेगा हमारे पास वो हमारा बेलन कहलाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपके लिए पार्श्व ना कहकर, ठीक है, इन्हें हम क्या कहते हैं, वक्र, क्योंकि ये आपकी Curved फॉर्म के अंदर होती हैं, ठीक है, ये Curved वक्र फॉर्म के अंदर है, आपकी चौरस नहीं है ये आकृतियां, <clears throat> इसलिए हमारे पास इनका क्या रहेगा, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल आपके पास। किसकी बात कर रहे हैं, बेलन की। आधार इसका देखें, जैसे मार्कर की तरह ही होगा, एक वृत्त की तरह हो गया, और वृत्त का परिमाप मतलब वृत्त की परिधि, इसका फार्मूला क्या होता है आपके पास, टू पाई आर, ठीक है। हमारे पास क्या फार्मूला होता है इसका, टू पाई आर, और ऊंचाई के लिए हमारे पास क्या हो जाएगा, एच। तो इसके वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला क्या बन जाएगा हमारा, टू पाई आर एच, ठीक है। ये हमारे पास किसका हो गया, बेलन के वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला हो गया हमारे पास, क्लियर। उसके बाद जो हम बात करेंगे हमारे पास वक्र के बाद कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल के बारे में, ठीक है, ठीक है, कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल।
इसके अंदर हम जानते हैं हमारे पास क्या करना होता है हमें, जो हमारा वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल होता है हमें, ठीक है, उसके फर्श और छत, जैसे मान लीजिए हमारे पास अगर हम यहाँ से बंद कर लेते हैं तो फर्श और छत दोनों का क्षेत्रफल हमें जोड़ना होता है इसके अंदर। अब फर्श है वो भी आपके पास वृत्त की शेप के अंदर है और जो छत है वो भी वृत्त की शेप के अंदर है। तो वृत्त के क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है हमारे पास, ठीक है, इसको ऑलरेडी हमने सिद्ध किया हुआ है, pi r square plus pi r square, ठीक है। आप इसको दो बार प्लस लिखे या अकेला सीधा ही पाई आर स्क्वायर का डबल कर दे हमारे पास, ठीक है, ये आपके पास आपका कुल पृष्ठ क्षेत्रफल का फार्मूला बन जाता है। बुक में लिखा हुआ आपको क्या मिल जाएगा, आपका दो दोनों में से बाहर आ सकता है, पाई आ सकता है, एक आर आ सकता है, बचा के अंदर एच प्लस आर, ठीक है, ये चीज हो जाएगी। अब पाई आप जानते हैं, ठीक है, पाई का मान क्या रहेगा, बाईस दशमलव बाईस बटा में सात या तीन दशमलव एक चार, जैसा भी क्वेश्चन के अंदर रिक्वायरमेंट रहेगी। ज्यादातर हम बाईस बटा सात ही यूज करेंगे। किसी स्पेशल क्वेश्चन के अंदर हमें रिक्वायरमेंट होती है या कहा गया हो तो हम तीन दशमलव एक चार भी लिख सकते हैं वहां पर, ठीक है। <clears throat> अब इसी पर बेस्ड हमारे पास देखेंगे, जैसे इसमें सबसे पहले हम क्या करते हैं, उदाहरण देखते हैं इसका, उदाहरण नंबर तीन देखें, ठीक है। हमें एक ही उदाहरण दिया गया, हम सबसे पहले उदाहरण ही करते हैं, फिर एक्सरसाइज के क्वेश्चंस करेंगे। कहना सावित्री को अपने विज्ञान के प्रोजेक्ट के लिए, ठीक है, एक बेलनाकार कैलिडोस्कोप का मॉडल बनाना था। इस वह इस कैलिडोस्कोप की एक वक्र पृष्ठ बनाने के लिए चार्ट मतलब कागज का प्रयोग करती है। यदि वह 25 सेंटीमीटर लंबाई और 3.5 सेंटीमीटर त्रिज्या का कैलिडोस्कोप बनाना चाहती है तो उस चार्ट का कागज बताएं। इसमें आप देखिए आपको क्या दिया गया, त्रिज्या दी गई है आपको आर तीन दशमलव पांच सेंटीमीटर, ठीक है, और उसकी लंबाई कहें या ऊंचाई, जो ऊंचाई है एच, मतलब लंबाई के रूप में जो आपको दी गई है, ठीक है, जिसको हम ऊंचाई ही कहेंगे उसकी, वो कितनी दी गई है हमें, इसकी लंबाई 25 सेंटीमीटर। <clears throat> आप यहां पर इसको बेलनाकार लिखना चाहे बेलनाकार लिख सकते हैं, अगर नहीं भी लिखते हैं शब्दों का तब भी कोई दिक्कत नहीं है, आप सिंपल भी ऐसे ही कर सकते हैं हमारे पास। अब हमें आवश्यक है जो आवश्यक चार्ट कागज का क्षेत्रफल, चार्ट कागज का क्षेत्रफल, ये क्या चीज है हमारे पास, जो बेलन हमने बनाया है, ठीक है, बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, क्योंकि कागज को मोड़कर, ठीक है, प्रकार से आपका कैलेडोस्कोप बनाया गया है, <clears throat> ठीक है। और बेलन के वक्र क्षेत्र का फार्मूला क्या होता है आपका, दो पाई आर एच, आधार का परिमाप गुना में ऊंचाई, आधार क्योंकि बेलना सॉरी वृत्ताकार है तो टू पाई आर गुना में एच, दो पाई का मान बाईस बटा सात, त्रिज्या हमारी तीन दशमलव पांच, तो पैंतीस बटा में दस दशमलव हटा दिया हमने, गुना में एच पच्चीस, सात एकम सात सात पंजे पैंतीस, पाँच से कट गया पाँच दूनी दस, दो से दो कट गया हमारे पास। बचा क्या? <clears throat> बाईस गुना में पच्चीस, दोनों की गुना कर देंगे, पाँच सौ पचास वर्ग सेंटीमीटर, ठीक है? ये हमारे पास इसका क्षेत्रफल आ गया। क्लियर? उदाहरण नंबर तीन हमारे पास। इसके साथ ही हम देखते हैं हमारे पास आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, एक्सरसाइज शुरू करेंगे। उसका पहला क्वेश्चन हमारे पास exercise three thirteen point two का। इसके पहले क्वेश्चन में हमें क्या दे रहा है ये? कहना ऊंचाई चौदह सेंटीमीटर का एक लंब के बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल आपको दिया हुआ है इन्होंने, ठीक है? कितना? अठासी वर्ग सेंटीमीटर। तो बेलन के आधार का व्यास ज्ञात कीजिए कितना होगा। आपको ऊंचाई दी गई है, ऊंचाई एच चौदह सेंटीमीटर, ठीक है? हम त्रिज्या आर मान लेते हैं और वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, क्योंकि बेलन की बात की गई है, आपका कोई जरूरी नहीं है कि आप यहाँ पर लिखें, लिख लेते हैं तो आपके लिए अच्छी बात है, नहीं लिखेंगे तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है? वो आपको कितना दिया गया? अट्ठासी वर्ग सेंटीमीटर। फॉर्मूला क्या होता है इसका? टू पाई आर एच, तो टू पाई की जगह बाईस बटा सात, आर आपको पता करना है, एच आपके पास कितनी है? चौदह है। क्योंकि हमें व्यास निकालना है तो हम यहाँ से त्रिज्या आर ना निकालकर सीधा आर का डबल मतलब टू are की ही वैल्यू निकाल लेंगे। तो अठासी गुना में सात उधर लेके पलट दिया और बाईस गुना चौदह उसके नीचे चला जाएगा हमारे पास। और ये टू are हमारे पास क्या बन गया इधर? व्यास। हमने टू और आर रख लिए, ठीक है? तो इधर देखें, सात एकम सात, सात दूनी चौदह, दो पे कट गया, बाईस एकम बाईस, बाईस चौके अठासी, चार पे कट गया हमारे पास ही। फिर दो पे इसको काट दें, दो दूनी चार, दो को एक से गुना की कितना आ गया? दो सेंटीमीटर। ये हमारे पास उस बेलन का व्यास आ गया जो हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था पहले क्वेश्चन में, <clears throat> ठीक है? इसके बाद देखते हैं हमारे पास हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो, उसमें हमें क्या कह रहे हैं कि धातु की एक चादर एक मीटर ऊंची और 144 सेंटीमीटर व्यास के आधार वाली एक बंद बेलनाकार टंकी बनाई जानी है। इस कार्य के लिए कितने वर्ग मीटर चादर की आवश्यकता होगी? बंद बेलनाकार की बात की है इन्होंने, ये हमें ध्यान रखना है यहाँ पर, ठीक है? इन्होंने जो आंसर पूछा है कितने वर्ग मीटर की आवश्यकता होगी। इसकी ऊंचाई देखिए हमें क्या दी हुई है, ऊंचाई, ठीक है, एच कितनी? एक मीटर, और व्यास कितना दिया हुआ है? 140 सेंटीमीटर। इसको हम मीटर बना लें तो 100 से भाग कर देंगे, ठीक है, दो जीरो से जीरो कट गई हमारे पास, और ठीक है तो चौदह बटा में दस मीटर हमारे पास आंसर आ गया हमारा। या आप इसको आगे दो से काटना जो दो से काट भी सकते हैं, ठीक है, जैसे काट दें दो से कट के पाँच, दो से कट के सात, ठीक है तो आपके पास ये चौदह बटा की जगह क्या हो जाएगा, सात बटा पाँच मीटर। और त्रिज्या क्या होती है हमारे पास? व्यास का आधा। व्यास कितना है? सात बटा पाँच, इसका आधा बटा में दो लग जाएगा तो सात बटा दस मीटर, ये हमारे पास त्रिज्या होगी। अब इन्होंने क्या कहा है? या इसको अगर हम दशमलव में खत्म कर लिखना चाहें तो ज़ीरो दशमलव सात मीटर ये भी लिख सकते हैं। इन्होंने कहा, इस कार्य के लिए कितने वर्ग मीटर चादर की आवश्यकता होगी और बंद बेलना का टंकी है, ठीक है? बंद बेलनाकार टंकी का क्षेत्रफल, क्योंकि बंद बेलनाकार है तो इसके वक्र का क्या होता है? दो पाई आर एच और कुल के लिए, क्योंकि बंद होगी, ऊपर और नीचे दोनों तरफ़ आपकी चादर लगी हुई है, ठीक है? तो आपका दो पाई आर भी इसमें जुड़ जाएगा, ठीक है? तो अब इसी चीज़ की कैलकुलेशन अगर हम करेंगे हमारे पास यहाँ पर, आप यहाँ से अगर कॉमन निकाल कर जैसे पहले सीधा ही फॉर्मूला लिखना चाहें तो ये भी लिख सकते हैं, दो pi R common H plus R. तो आपके पास क्या हो गया, दो गुना में बाईस बटा सात, आर कितने सात बटा में दस, एच कितना है एक, और ये कितना है हमारे पास सात बटा में दस। सात से सात कट गया आपके पास, बाहर कितना आ गया बाईस दूनी चौवालीस बटा में दस, और अंदर एक के अंदर इनका लघुत्तम लेके जोड़ेंगे तो दस एकम दस और सात सतारह, सत्रह बटा में दस। नीचे दस को दस से गुना करके सौ आ गया वर्ग मीटर, ठीक है। और ऊपर हम क्या करेंगे, चौवालीस को सत्रह से गुना कर देंगे, ठीक है। चौवालीस को सत्रह से गुना करेंगे, सत्रह कम सत्रह, सत्रह दूनी चौंतीस, सत्रह इक्यावन, सत्रह चौके अड़सठ, हासिल छह, ठीक है। सत्रह चौके अड़सठ, अड़सठ और छह कितने हो जाएँगे हमारे पास, चौहत्तर। सात सौ अड़तालीस बटा में सौ आपके पास क्या आ गया, वर्ग मीटर। आपके पास उस टंकी का क्षेत्रफल आ गया। और आप अगर बटा में सौ नहीं रखना चाहते तो सात दशमलव चार आठ वर्ग मीटर ये हमारे पास हमारी एक बंद बेलना का टंकी का क्षेत्रफल आ जाएगा। और किसके अंदर आ गया वो, वर्ग मीटर के अंदर हमारे पास आंसर आ गया, ठीक है। इसके बाद देखेंगे हमारे पास आगे क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट तीन, क्वेश्चन नंबर तीन में क्या कह रहा है ये देखें। हमें कह रहा है कि ना एक धातु की एक पाइप है, सत्तर सेंटीमीटर लंबाई है जिसकी, इसके एक अनुप्रस्थ काट का आंतरिक व्यास चार सेंटीमीटर दिया गया है और बाहरी व्यास चार दशमलव चार सेंटीमीटर दिया गया। अब इसके लिए देखिए क्वेश्चन नंबर तीन के अंदर पाइप की लंबाई मींस आपको ऊंचाई की बात कर रहा है ये, ठीक है, एच वो कितना दिया गया, सत्तर सेंटीमीटर, ठीक है, और बाहरी व्यास आपको कितना दिया गया? चार दशमलव चार सेंटीमीटर। तो बाहरी त्रिज्या उसकी कितनी हो जाएगी? व्यास का आधा मीन्स दो दशमलव दो सेंटीमीटर। और उसके बाद दे रहा है आंतरिक व्यास हमें चार सेंटीमीटर का तो आंतरिक त्रिज्या कितनी बनेगी इसकी? चार बटा दो, चार को दो से भाग आधा कर देंगे, दो सेंटीमीटर। मीन्स हमें पाइप किस तरह की है? एक इस तरह की पाइप है जो ऊपर से देखने पर आपके पास इस टाइप के अंदर, ठीक है? पाइप की लंबाई हो सकती है वो, ये आपके पास उसकी जो कुछ मोटाई दिखाई दे रही है वो होगी। ये अगर के अंदर है तो यहाँ तक की जो त्रिज्या आपके पास दो दशमलव दो बनी और ये आंतरिक त्रिज्या आपके पास दो बनी, ठीक है? अब इसमें आपको जो जो कुछ कहा गया उसके बारे अकॉर्डिंग ही हम क्वेश्चन करेंगे। इसके पहले भाग में देखें क्या कह रहे हैं। आंतरिक वक्र क्षेत्र ज्ञात कीजिए। आंतरिक वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, फार्मूला क्या होता है? दो पाई आर एच, क्योंकि आंतरिक निकाल रहे हैं तो इसलिए हम इसको जैसे आंतरिक त्रिज्या को छोटी आर से और बाहरी त्रिज्या को बड़ी आर से लिख लेते हैं, तो टू पाई आर एच हो जाएगा हमारे पास। दो बाईस बटा सात, आर आपकी कितनी है? दो, एच कितनी है? सत्तर, इसको इसे काट देंगे, ग्यारह सत्ते सत्तर, ठीक है, हमारे पास ये हो गया। ग्यारह दूनी बाईस, बाईस को बाईस से हम गुना करेंगे, ठीक है, हमारे पास बाईस को बाईस से गुना करने पर हमारे पास कितना हो गया? चार सौ चौरासी, और चार सौ चौरासी का अगर हम डबल करते हैं हमारे पास आठ छह नौ सौ अड़सठ। आप बाईस को बाईस से गुना करके देख सकते हैं, बाईस दूनी चौवालीस, आंसर चार, बाईस दूनी चौवालीस, चार सौ चौरासी, ठीक है। तो ये कितना आ गया हमारे पास? नौ सौ अड़सठ वर्ग सेंटीमीटर, ठीक है, ये चीज बन जाएगी हमारे पास हमारी। उसके बाद देखेंगे हमारे पास हमारा नेक्स्ट पार्ट, इसके सेकंड भाग में हमें क्या कह रहा है करने के लिए, सेकंड भाग हमें कह रहा है बाहरी वक्र क्षेत्रफल ज्ञात करें, ठीक है, बाहरी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, बाहरी की बात की गई है तो त्रिज्या बाहरी ले ली जाएगी, मींस पाइप का जो बाहरी भाग है ये वाला भाग हो गया जैसे, ठीक है ना, आंतरिक मींस इसके अंदर का भाग था, अंदर की तरफ की से हो गया, और ये मोटाई जैसे आपको यहाँ पर दिखाई भी दे रही है, ठीक है, इस टाइप की कोई मोटाई मान लीजिए इसके अंदर दी गई आपकी, या यूँ कहें कि कैप के अंदर से, जैसे कैप का ये तला हो गया, आंतरिक मतलब ये वाला भाग, ठीक है, जो मैं ये अंदर की तरफ से काला कर रहा हूँ ये वाला भाग हो गया, ठीक है, और बाहर आपका इन चीजों की बात की गई है। तो फार्मूला दो गुना बाईस बटा सात, त्रिज्या आपकी दो दशमलव दो है तो बाईस बटा दस लिख लेते हैं, एच आपकी सत्तर, इसको इससे काट दिया ग्यारह पे, ठीक है हमारे पास। अब बाईस को बाईस से गुना करके चार सौ चौरासी आएगा आपका, चार सौ चौरासी का डबल नौ सौ अड़सठ आएगा, नौ सौ अड़सठ को आपने ग्यारह से गुना करना है, ग्यारह अठे अठासी हासिल आठ, ग्यारह छह के छियासठ, छियासठ और आठ हमारे पास चौहत्तर हमारे पास हो जाएँगे, ठीक है। आंसर हमारे पास कैरी हमारी सात होगी, ग्यारह नौ निन्यानवे, निन्यानवे और सात एक सौ छः, ठीक है। तो हमारे पास कितना आ गया, दस हजार छः सौ अड़तालीस बटा में दस। तो अगर आप दशमलव दस के कारण दशमलव लगाएँगे तो आठ के बाद एक अंक के बाद लग जाएगा, तो एक हजार चौंसठ दशमलव आठ, ठीक है, वर्ग सेंटीमीटर। ये हमारे पास हमारा क्षेत्रफल बन गया, बाहरी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब तीसरे भाग में देखिए आपको क्या कह रहा है ये, इसके अंदर तीसरे भाग में हमें कहा है कि कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल भी ज्ञात कीजिए, ठीक है। तीसरा हमें इसका क्या ज्ञात करना है, कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब आपने आंतरिक वक्र क्षेत्र निकाल रखा है, बाहरी निकाल रखा है, ये दो तो आपने निकाल रखे हैं। अब आंतरिक और बाहरी के साथ आपको जो पाइप का ये वाला भाग है, ठीक है, ये आपको निकालना है, और दूसरी तरफ से दूसरी तरफ भी होगा, ऐसा डबल करना है, मीन रिंग हो गया एक प्रकार का, इसको हम रिंग बोलते हैं, ठीक है, मैथमेटिकल भाषा में इसको रिंग बोला जाता है। दो रिंग, ठीक है, का क्षेत्रफल कुल निकालने के लिए हम क्या करेंगे, पहले दो रिंग का क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे। और रिंग के क्षेत्रफल के लिए क्या होता है, आपका वृत्त, क्योंकि ये वृत्त हो गया पाई आर स्क्वायर, इसका क्षेत्रफल बनेगा, और इसका आंतरिक का क्या बन जाएगा, पाई आर की घात दो। दोनों का डिफरेंस, दोनों का जो अंतर है आपके पास बाहरी पाई आर स्क्वायर ये सारा हो गया टोटल हमारे पास, और उसके अंदर जो टू पाई आर है वो अंदर वाला ये वाला पोर्शन बनेगा, ठीक है। इस पोर्शन को निकालने के लिए हम बाहरी में से आंतरिक को घटा देंगे, आपके पास ये हो जाएगा उसका डबल। आगे अगर आप इसकी कैलकुलेशंस करना चाहें, टू पाई कॉमन निकाल लेते हैं आप, आर की घात माइनस आर की घात दो। आप इनको डायरेक्ट भी फार्मूला के रूप में कर सकते हैं याद, छोटी आर माइनस बड़ी आर, छोटी आर प्लस बड़ी R, means A minus B, A plus B. आप इस फॉर्मूले के रूप में लिखें, इस तरह लिखें, ऐसे लिखें, जैसे मर्जी लिख सकते हैं आप। ये दो नहीं लिखा जाता रिंग के क्षेत्रफल के अंदर, क्योंकि ये दो रिंग है इसलिए दो लगाया गया है यहाँ पर आपका, ठीक है। तो हमारे पास क्या हो जाएगा, दो गुना में बाईस बटा सात, ठीक है, दो दशमलव दो में से दो घटाएँगे, दो दशमलव दो में दो जोड़ेंगे, तो दो गुना बाईस बटा सात ये हो जाएगा आपका। दो दशमलव दो में से दो घटाया तो जीरो दशमलव दो मीन्स दो बटा दस, दो दशमलव दो में दो जोड़ा तो दो और दो चार, चार दशमलव दो मीन्स बयालीस बटा दस। तो इसको इसे काट देंगे, सात एकम सात, सात छह के बयालीस, ठीक है, इनको हमने काट दिया। तो अब इनकी गुना करें हम, छह दूनी हमारे पास, छह दूनी बारह, बारह दूनी चौबीस, ठीक है, और चौबीस को हमने किससे गुना करनी है, बाईस से। चौबीस को हमने किससे गुना करनी है, बाईस से।
तो बाईस चौके हमारे पास अठासी, हासिल आठ, बाईस दूनी चौवालीस चौवालीस और आठ, पाँच सौ अट्ठाईस। पाँच सौ अट्ठाईस बटा में दस को दस से गुना करके कितना आ गया? सौ। <clears throat> अब नीचे एक के बाद दो अंक है तो ये क्या बन जाएगा? पाँच दशमलव दो आठ वर्ग सेंटीमीटर। ठीक है, ये बन गया हमारे पास। अब इसमें देखिए हमारे पास क्या करना था हमें? हमें तीसरे भाग में कुल क्षेत्रफल ज्ञात करना था। हम क्या करें, लिखेंगे कुल क्षेत्रफल। ठीक है, कुल क्षेत्रफल हमारे पास। अब कुल क्षेत्रफल के अंदर क्या हो जाएगा? हम तीनों को जोड़ेंगे। आंतरिक नौ सौ अड़सठ, क्योंकि दशमलव में दो अंक है ना तो इसको दशमलव ज़ीरो ज़ीरो लिख लेते हैं। प्लस बाहर, आंतरिक लिखा भी बाहरी, एक हज़ार चौसठ दशमलव आठ, दो अंक है इसलिए आठ ज़ीरो लिख लिया, प्लस पाँच दशमलव दो आठ, ठीक है, ये हो जाएगा। अब इन सभी का जोड़ करेंगे हम, आठ ज़ीरो ज़ीरो, आठ आ गया हमारे पास, दो और आठ दस दस, हासिल एक दशमलव लगा दिया हमने यहाँ पर। अब इनको जोड़ेंगे, चार और एक पाँच पाँच और छः, पाँच और सॉरी चार और एक पाँच पाँच और एक छः छः और चार, दस दस और आठ, अठारह, हासिल एक। अब इसके अगले अंक पर आ जाएँगे क्योंकि इसमें तो अंक खत्म ही हो गए ना आगे तो ठीक है। छह और छह बारह बारह और एक तेरह, ठीक है, हासिल एक। आगे क्या है, दस इकट्ठा ले लेता हूँ, दस और नौ उन्नीस, उन्नीस और एक बीस, दो हजार अठतीस हमारे पास, ठीक है, दशमलव ज़ीरो आठ, क्या हो गया ये, वर्ग सेंटीमीटर, ठीक है। ये हमारे पास हमारा पाइप का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल हो गया। क्लियर। इसके बाद देखेंगे हमारे पास एक्सरसाइज तेरह पॉइंट दो का ही हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार, इसके अंदर हमें क्या कह रहा है ये, उसके बारे में देखेंगे। क्वेश्चन नंबर चार में देखिए आपको क्या कहा है इसने, कहना एक रोलर है जिसका व्यास चौरासी सेंटीमीटर दिया गया है और लंबाई 120 सेंटीमीटर दी गई है, ठीक है। एक खेल के मैदान को समतल करने के लिए 500 चक्कर लगाने पड़ते हैं। खेल के मैदान का वर्ग सेंटीमीटर में क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। रोलर आपका इस टाइप के अंदर मान लीजिए, ठीक है, जैसे हमने कई बार देखा होगा सड़क पर चलते हुए, अगला जो उसका टायर है वो इसी तरह से बड़ा सा मोटा गोल होता है, उसकी बात कर रहे हैं हम, ठीक है। उसके व्यास को दिया गया है क्योंकि हमें वर्ग मीटरों में निकालना है आंसर, ठीक है, तो हम इसलिए क्या करेंगे इस क्वेश्चन के अंदर सभी चीजों को वर्ग मीटर में ही बदलने की कोशिश करेंगे, ठीक है। रोलर का व्यास कितना दिया गया, चौरासी सेंटीमीटर, तो हमारे पास उसकी त्रिज्या आर चौरासी बटा में दो बयालीस सेंटीमीटर हो जाएगी और इसको मीटर बनाने के लिए बयालीस बटा में सौ मीटर हो जाएगा। अच्छा, यहाँ पर एक बात दिमाग में आती है कि कहीं बेलनाकार शब्द का प्रयोग किया नहीं गया, हम कैसे गैस लगाएँगे कि हमारे पास रोलर है वो बेलनाकार ही हो सकता है और किसी आकृति में नहीं हो सकता। देखिए अभी तक जो हम जिन आकृतियों के बारे में जानते हैं, घनाभ, घन, इस तरह की चौरस आकृतियाँ होती हैं, ठीक है, आप इनको रोल नहीं कर सकते, ठीक है। वैसे आपने रोलर देखा हुआ है जो सड़क पर चलते हुए बेलनाकार इस टाइप की आकृति होती है, एक टायर की तरह आकृति होगी जो इस तरह से चलेंगी, आसानी से मूव होता चला जाएगा, ठीक है। और जो शंकु है आपके पास, जैसे आपने आइसक्रीम के कोन देखे होंगे, जोकर की टोपियाँ देखी होंगी, ठीक है, उस तरीके की चीज होती है। इनको रोल नहीं किया जा सकता क्योंकि एक तरफ से अब बैलेंस इनका बिगड़ेगा, यहाँ से <clears throat> रोल हो सकती हैं ये, लेकिन आसानी से नहीं, वो एक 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 तरह से बराबर बैलेंस नहीं लेकर चलेंगी ये, ठीक है। और बॉल है, बॉल का जो हम गोले बोलते हैं जिसको, ठीक है, स्फीयर बोलते हैं, उसका सिर्फ एक छोटा सा पार्ट ही सड़क पर टच करेगा, छोटा सा पार्ट मान लीजिए, छोटे से सर्कल के रूप में, ठीक है, उसको रोल किया जा सकता है। मैक्सिमम जो पार्ट है हमारे पास बेलनाकार पार्ट के अंदर ही, जिसका पूरा, अब यहाँ पर एक बात और उठती है कि कौन सा भाग उसका रोल कर रहा है, जैसे ये है हमारे पास, ठीक है, इसको अब जब रोल कर रहे हैं तो आप देख रहे हैं इसका जो ये वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल भाग है ये वाला, क्योंकि फर्श और छत का जो भाग होगा हमारे पास वो रोल नहीं कर रहा, ठीक है, वो रोल नहीं कर रहा, वो रोल कर रहा है लेकिन उसको सड़क के एरिया को कवर नहीं कर रहा, वो सड़क के एरिया को क्षेत्रफल को कौन सी भाग कवर कर रहा है, उसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, वक्र वाला भाग ये वाला, ठीक है, तो उसी के अकॉर्डिंग हमें करना होगा। इसलिए हमारे पास जो रोलर है इन्होंने लिखा नहीं है, वो बेलनाकार के बारे में ही बात की जा गई है। आगे हम देखते हैं इसके अंदर हमारे पास हमें क्या दे रहा है ये, ठीक है, आगे जो हमें कह रहा है लंबाई, मतलब इसकी ऊंचाई के बारे में बात कर रहे हैं, वो हमें कितनी दी हुई है, 120 सेंटीमीटर। तो इसको मीटर बनाने के लिए हम 100 से भाग कर देंगे, 120 बटा में 100 मीटर, ठीक है। अब हमें इसका क्या याद करना है, कुल, सॉरी कुल नहीं, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, क्योंकि इसका जो बेल रोलर का बेलनाकार भाग है वो सिर्फ वक्र ही सड़क के एरिया को कवर करेगा क्षेत्रफल को। उसका फार्मूला कितना होता है, दो पाई आर एच, तो दो गुना में बाईस बटा सात, आर कितनी है बयालीस बटा में सौ, और एच कितनी है एक सौ बीस बटा में सौ। जीरो से जीरो कट गई, सात छः के बयालीस, ठीक है, हमारे पास ये आ जाएगा। अब हम इनकी गुना करें, अगर नीचे देखें सौ को दस से गुना करके हमारे पास कितना हो गया, एक हजार वर्ग मीटर हो गया। और ऊपर बारह छह बहत्तर, बहत्तर दूनी एक सौ चौवालीस को किससे गुना करना है हमने, बाईस से, तो बाईस चौके अठासी हासिल आठ, बाईस चौके अठासी, अठासी और आठ छियानवे हासिल नौ, बाईस एकम बयासी, सॉरी बाईस एकम बाईस और बाईस और नौ इकतीस, तीन हजार एक सौ अड़सठ वर्ग मीटर ये आ गया हमारे पास। अब आगे लेकिन हमें क्या कह रहा है ये, अगर हम आगे देखें, हमें इन्होंने क्या कहा कि 500 चक्कर लगाने लगाता है, ठीक है, तो ये तो एक चक्कर का हो गया। अब 500 चक्कर का, ठीक है, 500 चक्कर में चक्कर में खेल के मैदान का क्षेत्रफल तो वो क्या हो जाएगा इकतीस सौ अड़सठ बटा में हज़ार गुना में पाँच सौ। दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कट गई, पाँच एकम पाँच पाँच दूनी दस, दो पे कट गया, दो से कट के एक, पाँच, आठ, चार, पंद्रह सौ चौरासी वर्ग मीटर। ठीक है, ये हमारे पास हमारे क्वेश्चंस का आंसर बन जाएगा। क्लियर? <clears throat> इस तरीके से हमारे एक्सरसाइज आज के हमने एक्सरसाइज तेरह पॉइंट दो के आज पहले चार क्वेश्चंस कर लिए और एग्जांपल नंबर थ्री किया, ठीक है, बेलन के ऊपर। आगे आप क्वेश्चन नंबर पाँच से लेकर इसके अंदर ग्यारह तक है, इनको ट्राई करके देखेंगे, ठीक है। और अगर फिर कोई प्रॉब्लम हुई आप मुझे मैसेज करेंगे, कमेंट करें। अगले लेक्चर के अंदर मैं आपको ये जो क्वेश्चंस हैं उन सभी को एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है। पाँच से लेकर आगे ग्यारह तक जो भी आपके क्वेश्चंस होंगे या कोई प्रॉब्लम होंगी एक्स्ट्रा आपकी, घन, घनाभ या बेलन के बारे में जो भी किसी भी प्रकार की आपकी प्रॉब्लम है तो आप उसके लिए मुझे मैसेज कर सकते हैं, उनको हम अपने अगले लेक्चर के अंदर सॉल्व करेंगे, ठीक है। Okay, thank you students, thank you friends. अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों मित्रों के साथ शेयर करें और मेरे YouTube channel VijayJakhal BansalMath को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करें, ठीक है। Okay, thank you students, thank you friends.